Welcome dear student, motion in a straight line chapter हमारा चल रहा है। उस आज का टॉपिक क्या है सर? तो आज का टॉपिक बच्चों इंटीग्रेशन पढ़ना है हमको। इंटीग्रेशन के दो पार्ट हो गए, definite integration and indefinite integration है। उसके क्या करेंगे, then PYQ solve करेंगे। तो इंटीग्रेशन क्या होगा तुमको तुम लोग को बताओ कि मान लीजिए बच्चों कोई एल लेंथ का वायर है, एल लेंथ का वायर है, उसको अगर हमने छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड कर दिया, ये डीएल और ये डीएल, ये डीएल, तो ये एल में से छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करने की प्रोसेस उसको हम क्या कहते थे, डिफरेंशिएशन करते थे। डिफरेंशिएशन मतलब बड़ी लेंथ की वायर को छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करने की प्रोसेस उसको डिफरेंशिएशन कहेंगे। वापिस डीएल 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 मिलके अपने को वापिस टोटल लेंथ एल आ जाए, इसको क्या कहेंगे, ये वापिस इसको कहेंगे इंटीग्रेशन कहेंगे। क्या कहेंगे, इंटीग्रेशन कहेंगे। समझ में आई बात तुम लोग को? इंटीग्रेशन एक तरह की रिवर्स प्रोसेस है डिफरेंशिएशन की। फिर से बताओ, अगर टोटल कोई एरिया बड़ा सा एरिया है तो एरिया को छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। अगर मान लो टोटल एरिया ए है, उसको छोटे छोटे पार्ट्स मतलब डी ए है, तो ये प्रोसेस को क्या कहेंगे बच्चों, डिफरेंशिएशन कहेंगे। क्या कहेंगे, डिफरेंशिएशन कहेंगे। अब सब D A D A D A मिलके वापिस आपको एरिया मिल गया, इसको क्या कहेंगे, इंटीग्रेशन कहेंगे। क्या कहेंगे, इंटीग्रेशन कहेंगे। समझ में आनी चाहिए बात, बराबर। तो ये रिवर्स प्रोसेस को इंटीग्रेशन कहेंगे और ये डिफरेंशिएशन की रिवर्स प्रोसेस उसको क्या कहा जाएगा, इंटीग्रेशन कहा जाएगा। इसके एक लॉ होता है सर, कैसे डिफरेंशिएशन करेंगे। अगर और चीज, हाँ, अगर इसकी टोटल लेंथ हमको नहीं फाइंड करना है, इसके बीच में एल बराबर मान लो एल वन से एल बराबर एल टू तक की लेंथ फाइंड करनी है, तो इसमें इसके ये वाले इंटीग्रेशन को डिफाइनेट इंटीग्रेशन कहेंगे। अगर लिमिट हम नहीं पुट करेंगे तो क्या है, इनडिफाइनेट इंटीग्रेशन कहेंगे। समझ में नहीं आ रही सर बात, ठीक है। अगर और तुम लोग को क्लियर करवाओ बच्चों, मान लीजिए मेरे पास कोई फंक्शन है, इंटीग्रेशन को ऐसे सांप से डिनोट करेंगे। क्या करेंगे बच्चा, सांप, सांप से डिनोट कर देना है तुम लोग को, सांप। अच्छा, तो इसको ऐसा करके ऊपर n प्लस वन कर देंगे और सर नीचे n प्लस वन कर देंगे plus function c, c constant होगा, ठीक है, ओके। तो इस तरह से इंटीग्रेशन करेंगे। अब इसको वापिस अगर मैं डिफरेंशिएट करूंगा तो मेरे को ये वापिस मिल जाएगा। एक क्वेश्चन करके बताता हूं। मान लीजिए x raise to one d x है, उसका इंटीग्रेशन करना है तो क्या आएगा, x raise to one plus one plus क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, ओके। तो अब यहाँ पे ऊपर क्या बन जाएगा बोलो, x square by two plus क्या मिल गया, सी। ये इसका इंटीग्रेशन आया, किसका, इसका इंटीग्रेशन ये आया। तो अगर मैं बताऊं भाई, ठीक है, तो अब इसका वापिस अगर मैं डिफरेंशिएट करूंगा तो मेरे को क्या मिल जाएगा, वापिस यही मिल जाएगा। देख सकते हो डिफरेंशिएशन तुम लोग को आता है डी बाई डी एक्स क्या होता है, देखिए x square by two plus c हुए, ओके।
सी कांस्टेंट है, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन तुम लोग जानते हो जीरो होता है, ठीक है। तो वन बाई टू बाहर निकाल दिया, इसका डिफरेंशिएशन करूं तो एक्स स्क्वायर का मिल जाएगा, क्या मिलेगा, टू एक्स मिलेगा, और सी का क्या डिफरेंशिएशन हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। टू टू छम छम हो गया बच्चों, तो एक्स आ गया, देखो एक्स वापिस आ गया हमारा, ठीक है। तो क्या हो गया, देखो इसका इंटीग्रेशन किया मतलब ये सब छोटे छोटे मिलके टोटल ये आ गया, वापिस इसको छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड कर दिया तो वापिस एक्स आ गया। और करवाता हूं तुम लोग, देखे अगर मान लीजिए बच्चों एक्स रेस टू टू है, इसका इंटीग्रेशन करे तो क्या होगा, अभी फ्लो क्या पड़ा, ऊपर वन एड कर देना है, नीचे वन एड कर देना है, प्लस क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा, सी कांस्टेंट है। तो क्या आ गया देखो इसका क्या बनेगा बच्चों, x raise to three divide by three plus क्या आ गया, सी आ गया, ठीक है। अब इसको वापिस अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा तो मेरे को क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर मिल जाएगा। देखो d by d x x cube by three plus क्या आएगा, सी है, ओके सर। अब वन बाई थ्री बच्चों आगे निकाल दो, एक्स क्यूब का क्या बनेगा, थ्री एक्स स्क्वायर बन जाएगा, सी का क्या मिलेगा, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो हो जाएगा। डिफरेंशिएशन मतलब उसमें चेंज, अब कांस्टेंट है, कांस्टेंट की वैल्यू में चेंज नहीं आएगा, मान लो वन टू थ्री तो no change, three three cut हो गया तो वापिस एक्स स्क्वायर आ गया, ठीक है। ये तो सर जादू हो गया, यस बच्चा ये जादू हो गया। और देखो अगर मैं तुम लोग को बताऊं कि मेरे पास मान लीजिए ऐसा है x raise to minus one by two d x है, ठीक है, x raise to minus one by two d x, इसका इंटीग्रेशन करूं तो क्या हो जाएगा, x raise to minus one by two plus one, नीचे minus one by two plus one plus क्या बनेगा, सी, जीरो आ जाएगा, सॉरी प्लस सी। अच्छा तो बच्चों क्या बनेगा, एक्स रेस टू क्या ऊपर क्या वन बाई टू आएगा, नीचे वन बाई टू आएगा, प्लस सी आ गया। डिनोमीटर का डिनोमीटर आगे जाने दो तो टू, सॉरी न्यूमिनेटर में one by two plus c आ गया। ये क्या आ गया, इंटीग्रेशन किया। अब वापिस अगर इसको मैं डिफ्रेंशिएट करूंगा तो क्या होगा, वापिस ही आ जाएगा, चेक कर सकते हो। देखो d by d x two आगे आ गया, one by two plus c, okay. तो टू तो कांस्टेंट है, बाहर निकल जाएगा, ये पावर होगा क्या होगा, डिफरेंशिएशन में क्या हमने पढ़ा था, x raise to n, n जो पावर वो आगे आ जाएगा और वहां पे जो पावर उसमें से कम हो जाएगा, ये हमने देखा था। अच्छा अब देखो यहाँ पे टू आगे आ, टू तो वही है, तो वन बाई टू देखो आगे आ जाएगा और वहां पे वन बाई टू में से क्या होगा, वन कम हो गया और ये इसका क्या होगा, जीरो हो जाएगा, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो हो गया। अब टू टू छम छम हो गया, माइनस वन बाई टू आ गया। मतलब क्या हुआ, यही हुआ ना, देखो माइनस वन बाई टू आ गया वापिस, ठीक। तो जो इंटीग्रेशन किया उसको वापिस डिफरेंशिएशन करेंगे तो वापिस वही ओरिजिनल हमारा ये वैल्यू आ गया, फंक्शन आ गया हमारा, इस कह सकते हो, ठीक है, ओके। अब देखो यहाँ पे इंटीग्रेशन की दो चीज बात बताई। इंटीग्रेशन देखिए सबसे पहले क्या है, रिवर्स प्रोसेस है डिफरेंशिएशन की, ठीक है, ओके। इंटीग्रेशन काम कब आएगा, तो टोटल करना है, टोटल ऑफ समथिंग जो ब्रेकिंग डाउन किया और उसको जो ब्रेक डाउन किया सब छोटे छोटे पार्ट की इनफाइनाइट स्मॉल है उसको इंटीग्रेट करना है। इंटीग्रेट मतलब ज्वाइंट करना है, उसको क्या कहेंगे, इंटीग्रेशन कहेंगे। डिफरेंशिएशन क्या बताता है, रेट ऑफ चेंज, वेलोसिटी हमने भाई बताया था इंस्टेंटेनियस वैल्यू, उस पर्टिकुलर पॉइंट पे वेलोसिटी क्या होगी वो डिफरेंशिएशन बताएगा, और सब ऐसे। और इंटीग्रेशन क्या बताएगा, total from rate of change, ठीक। क्वेश्चन सोल्व करेगा और क्लियर होगा। देखो तो बच्चों देखो वेलोसिटी हमको कैसे मिली थी, v बराबर क्या हमने फाइंड किया था, ds upon dt। Differentiation को, अरे क्या देखिए हमने क्या देखा था, डिस्प्लेसमेंट को टाइम से डिफरेंशिएट करेंगे, v बराबर क्या होगा, ds upon dt। Displacement को टाइम से डिफरेंशिएट करेंगे तो मेरे को क्या मिलेगा, वेलोसिटी मिलेगा, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट को डिफरेंशिएट कर दिया, डिस्प्लेसमेंट को डिफरेंशिएट किया हमने किसको, तो मेरे को क्या मिलेगा, वेलोसिटी मिला था। वापिस वेलोसिटी को इंटीग्रेट कर, इंटीग्रेशन करेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे तो मेरे को क्या मिलेगा, वापिस डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा। तो हम देखो ds बराबर क्या बनेगा बच्चों, v dt आएगा, ठीक है। तो अब इसको मैं इंटीग्रेशन दोनों तरफ कर देता हूं, तो ds का इंटीग्रेशन क्या मिलेगा, s मिलेगा, ठीक है। तो वेलोसिटी को इंटीग्रेशन किया तो मेरे को क्या मिला, डिस्प्लेसमेंट मिला। सिमिलरली बच्चों अगर मैं तुम लोगों को कहानी बताऊं भी, यहाँ पे एक्सेलरेशन मेरे को चाहिए तो मैंने को कि मैंने क्या था, वेलोसिटी को डिफरेंशिएट किया था टाइम के रिस्पेक्ट में, तो मेरे को क्या मिला, एक्सेलरेशन मिला, a बराबर dv अपॉन dt। तो dv बराबर क्या आएगा, a dt आ जाएगा, ठीक। अब इसको इंटीग्रेशन कर देता हूं दोनों तरफ, देखिए तो dv बराबर बच्चों a dt, okay sir यहाँ पे ठीक है। तो देखो dv को इंटीग्रेशन किया तो क्या मिला मेरे को, सॉरी v मिल गया। तो एक्सेलरेशन को मैं डिफरेंस सॉरी इंटीग्रेशन कर रहा हूं तो वेलोसिटी मिल गई। तो यहां पे भी क्या हो गया बच्चों, क्या हुआ देखिए, वेलोसिटी को डिफरेंशिएट किया तो एक्सेलरेशन आया, इसको इंटीग्रेशन करूंगा, इसको इंटीग्रेशन करूंगा तो मेरे को क्या मिलेगा, वापिस वेलोसिटी मिल जाएगी। क्वेश्चन से समझते और क्लियर होगा। देखो अगर यहां पे ध्यान देखें, वेलोसिटी बराबर बच्चों दिया है, मान लीजिए टू टी, मान लो ऐसा दिया है भाई Two t square two t plus one दिया है, ठीक है, टू टी प्लस वन दिया है, ओके। अब आपको पूछा है कि find displacement covered between, find displacement covered between t बराबर वन सेकंड से एक सेकंड से t बराबर तीन सेकंड, एक सेकंड से तीन सेकंड के बीच में डिस्प्लेसमेंट किया हुआ होगा, ये v दिया है। तो देखो वेलोसिटी को इंटीग्रेट कर, करेंगे तो क्या मिलेगा, डिस्प्लेसमेंट करेंगे तो v बराबर देखो ds अपॉन dt होगा, ओके। तो ds बराबर क्या आएगा, v dt आ जाएगा। दोनों तरफ सांप लगा दिया, ds इसका s हो गया। टाइम की लिमिट कहाँ देंगे, या dt के मतलब टाइम की लिमिट क्या देंगे, देखो अब देखो ये डिफाइनाइट इंटीग्रेशन, लिमिट देना है वन से थ्री तक, ओके। तो t बराबर वन से t बराबर तीन सेकंड, वेलोसिटी की वैल्यू कितनी दी है, two t plus one d t, okay. यहां तक ठीक है। अभी इसको आगे बच्चों लेके कल चलूं तुम लोग को तो देखो कैसा होगा, s बराबर टू टी, या अंदर इंटीग्रेशन जाने दूं तो t बराबर वन से t बराबर तीन तक two t d t plus again यहाँ t बराबर वन से t बराबर थ्री तक, इसको अलग से इंटीग्रेट करूं तो dt हो जाएगा, ओके। इसका इंटीग्रेट यहाँ कुछ नहीं, पावर तो वन होगा, यहाँ कुछ नहीं, t वाला टर्म नहीं तो मैं t रेस टू जीरो लिख सकता हूँ, किसी का वन मतलब t रेस टू जीरो हुआ, ओके। इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, देखो ऊपर भी वन प्लस वन, नीचे वन प्लस वन, इसकी लिमिट क्या से आएगी वन से तीन तक, यहाँ पे इसका t raise to zero plus one, नीचे बच्चों जीरो प्लस वन, इसकी लिमिट आएगी बच्चों वन से थ्री तक आएगी, यहाँ तक ठीक है, ओके। अब टू बाहर निकल जाएगा टू, यहाँ पे वैल्यू क्या कर, एक बार ऊपर वाली वैल्यू रखना है माइनस एक बार नीचे वाली वैल्यू, तो टी की जगह पे टू माइनस वन का स्क्वायर, यहाँ पे नीचे वन आ गया, वन बाय वन, तो three minus one, okay. T की जगह पे एक बार थ्री रख दिया, एक बार वन रख दिया, थ्री का square nine minus one plus two, ये बच्चों आएगा एट प्लस टू ले टेन मीटर, तो दस मीटर कवर किया होगा कब, एक सेकंड से तीन सेकंड के बीच में, ठीक है। अब पीवाईक्यू बच्चों सोल्व करवाओ, देखो पूछे गए सवाल है इसके बेस से, इंटीग्रेशन के बेस से पूछे गए सवाल है, क्या है देखिए, पहला क्वेश्चन क्या किया है देखो, एम्स 2019 का सवाल दिया है। क्या दिया है देखिए, स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट। तो देखो बच्चों, स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट तो हम क्या पुट करेंगे, u बराबर क्या कर देंगे, जीरो मीटर पर सेकंड पुट कर देंगे। Okay sir, starting from rest मतलब u बराबर क्या रख दिया, जीरो रख दिया। ओके, अब देखिए एक्सेलरेशन दिया है, एक्सेलरेशन का फॉर्मूला दिया है a बराबर टू टी माइनस वन के हिसाब से एक्सेलरेशन चेंज हो रहा है। टाइम की वैल्यू रखो उसके हिसाब से एक्सेलरेशन चेंज होगा। वेलोसिटी पूछिए t बराबर पांचवी सेकंड पे, t बराबर फाइव सेकंड पे वेलोसिटी क्वेश्चन मार्क है। अब देखो वेलोसिटी में से एक्सेलरेशन चाहिए तो हम क्या करते थे बच्चों, इंटीग्रेशन सॉरी डिफरेंशिएशन करते थे। सिमिलरली एक्सेलरेशन में से वेलोसिटी चाहिए तो हमको क्या करेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे। तो a बराबर क्या आएगा प्यारे बच्चों, dv अपॉन dt आएगा। ओके सर, a बराबर dv अपॉन dt आ जाएगा। ओके, तो dv बराबर क्या बनेगा प्यारे बच्चों, a dt बनेगा। ओके सर, ठीक है। अब दोनों तरफ इंटीग्रेशन कर देंगे, ठीक है। अब देखो वेलोसिटी की बात किया है, देखो वेलोसिटी स्टार्टिंग में वेलोसिटी का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, ठीक है। अब इसको स्टार्टिंग में u लिमिट देखो u से v तक, यहाँ टाइम की तो देखो काल खाली पांचवी सेकंड पे ही बात किया है, t बराबर फाइव सेकंड पे बताओ तो इसको लिमिट देने की जरूरत नहीं है, फाइव सेकंड पे, ठीक है। तो अब देखो dv का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, v हो जाएगा, इसका u से v तक आएगा। ओके, a की वैल्यू किसके बराबर दिया है, टू टी माइनस वन, तो two t minus one into d t. Okay, इसमें लिमिट कहाँ देगा, एक बार ऊपर अपर लिमिट देगा, माइनस लोअर लिमिट सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो देखो क्या होगा, v माइनस you. ओके, एक बार ऊपर वाली वैल्यू रख दिया, एक बार माइनस नीचे वाली वैल्यू रख दिया, ठीक है। अब देखो टू बाहर निकाल दिया, एक बार t dt, एक बार t का इंटीग्रेशन करेंगे माइनस dt का इंटीग्रेशन करेंगे। Okay, v minus u, starting में वैल्यू u क्या है जीरो, એટલે उसको लिखने की जरूरत नहीं, u माइनस जीरो हो जाएगा। ओके, t का कुछ नहीं पावर तो वन तो होता ही है, इसका इंटीग्रेशन बोलो क्या होगा, t raise to one plus one नीचे वन प्लस वन बन जाएगा। ओके, यहाँ पे कुछ नहीं तो देखो t का जीरो पावर तो होगा ही नहीं, क्योंकि वन तो रहेगा मल्टीप्लाई में, तो क्या होगा, तो t का बच्चों जीरो प्लस वन नीचे क्या आएगा, जीरो प्लस वन आ जाएगा। ओके, ठीक है। अब v माइनस जीरो v हो गया, ठीक है, टू, इसका क्या बनेगा, t square by two minus t raise to one by one. अब कौन सी सेकंड पे t बराबर पांचवी सेकंड पे बात, तो t बराबर फाइव पुट कर देंगे हम लोग, ठीक है। तो t फाइव का square by two minus five, ठीक है, फाइव का स्क्वायर क्या होगा, ट्वेंटी फाइव बाई टू, ठीक है। अब यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बाई टू माइनस बच्चों फाइव, ओके, यहाँ पे दिख रहा है तुम लोग को कॉर्नर पे जगह बच्चों, जगह की थोड़ी कमी है, समझ जाना। Twenty five minus ten two क्या हो गया, okay, divide by two, two two cut गया, ट्वेंटी फाइव तो पंद्रह मीटर पर सेकंड, तो फिफ्टीन आंसर आ गया। तो कौन सा सर ऑप्शन है, ए नंबर का बच्चों। तो आंसर क्या हो गया, ए नंबर हमारा आंसर आया, सिंपल, ठीक है, ओके। दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है, देखिए सर, जेईई मेन 2021 का सवाल दिया है और नीट 2016 में पूछे गए सवाल, इंपॉर्टेंट सवाल, दो बार पूछा गया सवाल है बच्चों, ध्यान देना है पूरा सौ टका। चलो v की वैल्यू दिया है और हमको क्या फाइंड करना है, डिस्टेंस पूछा है, ठीक है। वेलोसिटी में से हमको क्या चाहिए, स्ट्रेट पाथ में चलता होगा तो डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट सेम होगा, तो डिस्टेंस बिटवीन वन से टू सेकंड, मतलब हम लिमिट देंगे, टाइम की वैल्यू की लिमिट क्या देंगे, वन से टू तक देंगे। ओके सर, देखो भाई v बराबर क्या आएगा बच्चों, ds upon D T put कर देंगे। ओके, v बराबर ds upon D T, तो ds बराबर क्या आएगा, v dt आएगा। इंटीग्रेशन लगा देंगे दोनों में, ds का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, s हो जाएगा। यहाँ पे v की वैल्यू कितनी दिया है, तो at plus B T square D T. अब टाइम की लिमिट कहाँ से कहाँ, तो वन से t बराबर वन से t बराबर क्या दे गया, टू सेकंड दिया है। ओके, तो s बराबर इसका अंदर का जब पार्ट जाने दो तो at का इंटीग्रेशन क्या होगा, अब देखो a बाहर निकाल दो, at का इंटीग्रेशन क्या होगा, t स्क्वायर बाई टू हो जाएगा यहाँ पे, प्लस b इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, तो b इसका क्या है टी क्यूब बाई थ्री हो जाएगा। समझ में आनी चाहिए बात। अब लिमिट कहाँ से कहाँ तक देनी है हमको, तो वन से टू तक देनी है। ओके, एक बार अपर लिमिट पुट करेंगे माइनस, एक बार लोअर लिमिट पुट कर देंगे, तो a by two, upper limit क्या होगा, तो टू का स्क्वायर फोर बन जाएगा, प्लस बी बाई थ्री, ठीक है। एक बार अपर लिमिट टू का क्यूब क्या है, एट बन जाएगा, अपर लिमिट कर दिया। देन क्या करना है तुम लोग को, माइनस, क्या करना है, minus a by two, lower limit क्या आएगी, वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, plus b by three, lower limit one का क्यूब क्या आएगा, वन आ जाएगा। ओके, अब इसको सिंप्लीफाई कर दो बच्चों, आंसर आ जाएगा एस बराबर टू टू जा फोर हो गया, तो टू ए बन गया, एट बी बाई थ्री आ गया, ठीक है, माइनस ए बाई टू आ गया, माइनस बी बाई थ्री आ गया। ओके, अब टू ए में से ए बाई टू निकालेंगे तो क्या आएगा, थ्री ए बाई टू बनेगा, यहाँ पे क्या आएगा, सेवन बी बाई थ्री आ गया। अब ये आंसर आ गया। देखो कौन सा मैच कर रहा है बच्चों, तो सर बी नंबर का आंसर मैच कर रहा है, तो आंसर क्या होगा, बी रहेगा हमारा।
ठीक, क्लियर है भाई? Okay. All India pre medical test 2006 का सवाल बच्चों, खुद से ट्राई करिए। पीवाईक्यू अभी ओनली फॉर कवर करवा रहे, खाली PYQ, only for PYQ cover करवा रहे। तो बच्चों आता है तो ट्राई करिए वीडियो पोस्ट करके। देखो इसमें क्या बताएं कि भाई particles moving on a straight line, ठीक है, डिस्टेंस एक्स, एक्स की डिस्टेंस चेंज हो रहा है टाइम के रिस्पेक्ट में, तो कितना चला होगा रेस्ट में आने के लिए। अब देखो रेस्ट में आएगा तो वेलोसिटी क्या होगी, जीरो। तो कौन से टाइम पे पहले तो जीरो हुआ होगा। डिस्प्लेसमेंट तो हमको क्या फाइंड करना है, देखो हाँ तो आपको क्या करना है, पहले v find कर देंगे, v बराबर जीरो ले लेंगे तो वहां से टाइम की वैल्यू मिलेगी, वो टाइम की वैल्यू कहाँ पुट कर देना, इधर पुट कर देनी है। तो पहले देखो पार्टिकल रेस्ट में आया है तो रेस्ट में आने के पहले कितना चला होगा, तो रेस्ट में कौन से टाइम पे आया है, यहां से जर्नी स्टार्ट किया, कौन से टाइम पे रेस्ट किया, तो मान लो यहां से 10 सेकंड पे रेस्ट में आया तो 0 से 10 के बीच में कितना ट्रैवल किया होगा। मान लो भाई पांचवी सेकंड पे रेस्ट में आ गया तो 0 से 5 तक कितना ट्रैवल किया होगा। तो हमको क्या पहले पहले रेस्ट कौन सी टाइम पे आया है, तो v बराबर क्या आएगा, ds अपॉन dt आएगा। इसको डिफरेंशिएशन करेंगे, डिफरेंशिएशन का क्वेश्चन है बच्चों। तो देखो s की वैल्यू क्या दी है, 40 प्लस ट्वेल्व टी माइनस क्या आएगा, टी क्यूब आएगा। ओके, अब इसको डिफरेंशिएशन करेंगे तो 40 का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, 0 हो जाएगा। इसका क्या आएगा, 12 हो जाएगा। इसका क्या होगा, थ्री टी स्क्वायर हो जाएगा। ओके, v, अब v बराबर क्या पुट करना है हमको, 0, क्योंकि रेस्ट में आ गया तो v बराबर 0, तो 12 minus three T square equal to क्या आएगा, 0, तो three T square equal to क्या हो गया, 12 हो गया। तो टी स्क्वायर इक्वल टू क्या आएगा बच्चों, 4 आ गया। तो टी बराबर दूसरी सेकंड पे रेस्ट में आ गया, ये दूसरी सेकंड पे रेस्ट में। तो हमको क्या करना है, अब 0 से 2 सेकंड तक कितना ट्रैवल किया होगा देखना है, ठीक है। तो डिस्प्लेसमेंट का ये फॉर्मूला है, ओके, ये वाला। तो हमको x बराबर बच्चों 40 plus twelve t minus t cube, okay. Starting में तो क्या होगा देखिए, तो हमको t बराबर क्या पुट करना है, 2 पुट कर देना है तुम लोग को। 40 12 इंटू टू माइनस टू का क्यूब क्या आएगा, 8 आएगा। ओके, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर माइनस एट कितना आएगा भाई, और सॉरी प्लस फोर्टी है, फोर्टी प्लस सिक्सटीन कितना आएगा, फिफ्टी सिक्स मीटर। कितना आएगा, फिफ्टी सिक्स मीटर। तो आंसर क्या होगा देखो कौन सा है, ये हमारा आंसर है, आंसर नंबर डी।
नेक्स्ट बच्चों ए आई ट्रिपल ई दो हजार ग्यारह का सवाल दिया है। देखिए बहुत अच्छा सवाल है, एकदम शानदार सवाल दिया है। देखो डीवी बाई डी टी की वैल्यू, वेलोसिटी की वैल्यू चेंज हो रही है minus two point five root V के हिसाब से, मतलब एक्सेलरेशन दिया है, एक्सेलरेशन नेगेटिव है मतलब स्पीड कम हो रही है। स्टार्टिंग में स्पीड कितनी दिया है बच्चों, तो 6.25 मीटर पर सेकंड दिया है, स्टार्टिंग में 6.5 2 मीटर पर सेकंड दिया है। अब फाइनल में जीरो हो रही है, फाइनल क्या हो रही है, जीरो हो रही है। तो कौन से टाइम पे, कौन से टाइम पे होगा, अरे जीरो हो गया, बराबर ऐसा दिया है। Ultimate velocity find, time find करना है, ये आपको रिलेशन दिया है। तो dv बाई डी टी ये बच्चों आपको दिया है, क्या दिया है, माइनस टू पॉइंट फाइव, we का क्या है, क्या वन बाई टू पावर ये दिया है आपको, ठीक। अब देखो तो हम क्या करेंगे बच्चों, देखो dv इसको नीचे ले लिया, इसको क्या ले, v को एक तरफ यहाँ पे ले लिया, minus two point five D T, ऊपर ले लेंगे तो क्या होगा, माइनस हो जाएगा, b का minus one by two, okay, minus two point five D T, integration कर दो दोनों तरफ, दोनों तरफ इंटीग्रेशन कर दिया। V का माइनस वन बाई टू की, अब देखो वेलोसिटी की स्टार्टिंग में वेलोसिटी की रेंज u है, v है। टाइम की बात करूं तो स्टार्टिंग में टाइम जीरो होगा, स्टार्टिंग फ्रॉम जीरो से, और टाइम फाइनल टाइम t है, ओके। V का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, तो ऊपर भी प्लस वन बाई टू, अब देखो v का माइनस वन बाई टू है, प्लस वन, और नीचे क्या आएगा minus one by two plus one, इसकी लिमिट आएगी u से v तक आएगी, okay. Minus two point five D T का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, तो देखो t बन जाएगा, इसका starting time zero, final time t है, ओके। अब मैं ये वन बाई टू है, टू पर चलाएगा क्योंकि डिनोमीटर का डिनोमीटर वहां जाएगा। वैल्यू पुट कर देता हूं एक बार, v minus one by two minus two point five t minus zero, okay. U कितना दिया है, सिक्स पॉइंट टू फाइव दिया है, ओके। अब फाइनल में जीरो है, दोनों वैल्यू पुट कर देता हूँ, तो zero minus six point two five का one by two power minus two point five T आ गया, ओके। माइनस साइन बाहर निकाल देंगे बच्चों, और यहाँ पे इसको six twenty five point hundred का वन बाई टू पुट कर देंगे, माइनस टू पॉइंट फाइव टी आ गया। इसका रूट निकालेंगे, सिक्स ट्वेंटी फाइव का रूट क्या आएगा, देखो सिक्स ट्वेंटी फाइव का रूट क्या आएगा बच्चों, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, इधर कर देते हैं तो twenty five by ten Minus two point five T. इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा, कट जाएगा, तो v बराबर t बराबर क्या है, टू सेकंड आया, दो सेकंड। कौन सा आंसर मैच कर रहा है? तो यस सर, सी नंबर का आंसर है हमारा आंसर है सी नंबर का, ठीक है, ओके। तो बच्चों यहाँ पे क्वेश्चंस आपके खत्म हो रहे हैं बच्चों, ठीक है। तो ये लेक्चर्स की आपको क्या दिया जाएगा, इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाओगे तो आपको क्या होगा, इसके DPP मिलेंगे। तो आपको क्या करना है, इसको खुद से सोल्व करना है। Then अगर आपको कोई डाउट है तो बच्चों कमेंट्स बॉक्स में लिखिए, इसके सॉल्यूशन आपको अपलोड करेंगे। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं बच्चों, तब तक पढ़ते रहिए, लड़ते रहिए, खुश रहिए बच्चों।